हे एवरीवन, मैं हूं Padmanabh Sharma और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के section 51 एंड 52 पर। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। Section 51 कहता है कि promisor not bound to perform unless reciprocal promisee ready and willing to perform. देखिए, सबसे पहले इसमें बात आती है reciprocal promise. अब reciprocal promise क्या होता है, ये सेक्शन 2 के क्लॉज एफ में डिफाइन करा गया है कि क्या होता है reciprocal promise. reciprocal promise यानी कि वो promises which form the consideration और part of the consideration for each other are called reciprocal promises. यानी कि reciprocal promise का मतलब होता है कि एक प्रॉमिस के बदले दूसरा प्रॉमिस, मतलब कि कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज में वो दोनों पार्टी अपना प्रॉमिस जो परफॉर्म करेगी वो साइमल्टेनियसली अपने प्रॉमिस को परफॉर्म करेगी। ये होता है एक reciprocal promise, एक जनरली हमने समझा। तो ये Section 51 कहता है कि अगर प्रॉमिसर अपना परफॉर्मेंस तब तक नहीं देगा जब तक सामने वाली पार्टी या हम कहें जो प्रॉमिस ही है वो अपने प्रॉमिस को परफॉर्म करने के लिए रेडी नहीं है या वो विलिंग नहीं है, तब तक वो प्रॉमिसर अपना पार्ट परफॉर्म नहीं करेगा, अपना प्रॉमिस परफॉर्म नहीं करेगा। वही मैंने कहा reciprocal promise अगर रहेगा तो वो साइमल्टेनियसली परफॉर्म्ड होना चाहिए वहाँ पर, यानी कि एक प्रॉमिस के बदले दूसरा प्रॉमिस। इसको एक अच्छे से समझने के लिए इलस्ट्रेशन समझते हैं हम बेयर एक्ट में जो कि दे रखा है। तो ए एंड बी दोनों कॉन्ट्रैक्ट करते हैं जिसमें कि A shall deliver goods to B and to be paid for by B on delivery. तो यहाँ पर कुछ ऐसा है कि ए जो है वो डिलीवर करेगा बी को, गुड्स डिलीवर करेगा बी को, और बी भी उसी समय उसे इस गुड्स डिलीवर करने के बजाय पेमेंट करेगा इसके लिए। ठीक है, ये कॉन्ट्रैक्ट होता है ए और बी के बीच में। 51 ये कहना चाह रहा है यानी कि ए अपने गुड्स डिलीवर तब तक नहीं करेगा जब तक बी पेमेंट नहीं करेगा इस गुड्स के डिलीवरी के लिए। ठीक है, या हम उल्टा कहें कि बी तब तक पेमेंट नहीं करेगा जब तक ए गुड्स डिलीवर नहीं करेगा उसे, यानी कि वही हो रहा है reciprocal promises, यानी कि यहाँ पर इस कॉन्ट्रैक्ट में जो प्रोमिसेस होंगे वो साइमल्टेनियसली परफॉर्म होंगे। एक और इलस्ट्रेशन है जो कि सेम है, ए और बी दोनों कॉन्ट्रैक्ट करते हैं जिसमें कि ए वही गुड्स डिलीवर करता है बी को, जिसकी बजाय बी भी कहता है कॉन्ट्रैक्ट में कि मैं आपको जो है इसका पेमेंट एक इंस्टॉलमेंट के रूप में दूंगा। ठीक है, ये इनके बीच में कॉन्ट्रैक्ट होता है। तो Section 51 यह कहता है कि ए अपने गुड्स को डिलीवर तब तक नहीं करेगा जब तक बी जो है वो पहली इंस्टॉलमेंट नहीं देगा उस गुड्स के डिलीवरी के लिए। ठीक, और बी अपना इंस्टॉलमेंट तब तक नहीं देगा जब तक ए अपना गुड्स डिलीवर नहीं करेगा। तो दोनों के लिए यहाँ पर जो प्रोमिसेस रहेंगे वो साइमल्टेनियसली परफॉर्म होना रहेंगे, तभी वहाँ पर वो बाउंड होंगे अपने प्रॉमिस को परफॉर्म करने के लिए। ठीक है, तो ये कहता है Section 51, यानी कि एक अपने प्रॉमिस को परफॉर्म करने के लिए रेडी नहीं है तो सामने वाला भी कोई बाउंड नहीं रहेगा अपने प्रॉमिस को परफॉर्म करने के लिए, कहता है Section 51। क्लियर है?
अब हम बात करते हैं Section 52। ये ऑर्डर बताता है कि reciprocal promises अगर हैं अगर कॉन्ट्रैक्ट में तो आपको किस ऑर्डर में अपना परफॉर्मेंस देना है, ये बात करता है Section 52। तो Section 52 कहता है where the order in which reciprocal promises are to be performed is expressly fixed by the contract they shall be performed in that order. यानी कि वही हमने एक एग्जाम्पल अगर लिया था ऊपर वाला, हम देखें ए और बी, जिसमें कि ए डिलीवर करता है अपने गुड्स बी को और वो तब तक डिलीवर नहीं करेगा जब तक बी उसका अमाउंट पे नहीं कर देता, पेमेंट नहीं कर देता। तो यहाँ पर Section 52 के अकॉर्डिंग अगर बात करें और उसी एग्जाम्पल को अगर हम लेके चलें तो अगर उस एग्जाम्पल को आप वापस ध्यान में रखिए, अगर उस एग्जाम्पल को लेके चलें तो Section 52 ये कह रहा है कि अगर आपने अपने कॉन्ट्रैक्ट में अगर ऑर्डर आपने फिक्स कर लिया, अगर कॉन्ट्रैक्ट में आपने ये एक्सप्रेसली वे में फिक्स्ड कर लिया कि जब तक गुड्स डिलीवर नहीं होंगे तब तक मैं पेमेंट नहीं करूँगा, यानी कि तू गुड्स डिलीवर कर फिर ही मैं पेमेंट करूँगा। या फिर हम कहें कि अगर उन्होंने अपने कॉन्ट्रैक्ट में ऐसा ऑर्डर फिक्स करा कि आप मुझे एडवांस में पेमेंट करिए फिर मैं गुड्स डिलीवर करूँगा, यानी कि अगर आपने एक्सप्रेसली वे में अगर कॉन्ट्रैक्ट में अपने प्रॉमिसेस को कैसे परफॉर्म करना है, किस ऑर्डर में परफॉर्म करना है, अगर एक्सप्रेसली वे में फिक्स्ड कर रखा है तो आपको उसी ऑर्डर में अपना परफॉर्मेंस देना होगा, ये कहता है Section 52। और आगे मैं पढ़ता हूँ तो वो कहता है कि अगर आपने ऑर्डर एक्सप्रेसली वे में फिक्स्ड नहीं करा किसी भी कॉन्ट्रैक्ट में तो आप क्या करोगे, तो फिर उस कॉन्ट्रैक्ट के नेचर को देख के पता चलेगा कि आपको किस ऑर्डर में अपने को परफॉर्मेंस देना है वहाँ पर। यानी कि फॉर एग्जांपल कि ए और बी है, जिसमें कि इन बीच में कुछ इस प्रकार का कॉन्ट्रैक्ट होता है कि ए जो रहेगा वो बी के लिए हाउस बिल्ड करेगा एक फिक्स्ड प्राइस पर, ठीक है, बस इनके बीच में ये कॉन्ट्रैक्ट होता है। तो अकॉर्डिंग टू Section 52 अगर ऑर्डर मेंशन नहीं करा गया है आपने आपके कॉन्ट्रैक्ट में, अब जैसे कि यहाँ पर कोई ऑर्डर मेंशन नहीं है कि आपको किस वे में परफॉर्मेंस देंगे दोनों, तो फिर हमने Section 52 में क्या समझा था कि जो आपने जैसे कि एक्सप्रेसली फिक्स्ड नहीं कर रखा है ऑर्डर अपने कॉन्ट्रैक्ट में, then they shall be performed in that order which the nature of the transaction requires. तो यहाँ पर अपने कॉन्ट्रैक्ट के नेचर से पता चलेगा कि किस वे में किस ऑर्डर में आपको परफॉर्मेंस देना है। यानी कि एक सीधा सीधा मतलब कहें तो जब ए अपना हाउस बिल्ड करेगा बी के लिए तभी भी अपना परफॉर्मेंस देगा, यानी कि तभी अपना बी जो है वो पेमेंट करेगा इस हाउस बिल्ड होने के कारण, ठीक है। तो यहाँ पर ऑर्डर पहले से एक्सप्रेसली फिक्स्ड नहीं था, फिर भी हमारे कॉन्ट्रैक्ट के नेचर को समझ के यहाँ पर हमें ये पता चलता है कि ए जब हाउस बिल्ड करेगा तभी बी पेमेंट करेगा ना, तभी बी अपना परफॉर्मेंस देगा। तो ये था Section 52। I hope आपको Section 52 और Section 51 दोनों क्लियर होंगे। तो इतना ही था हमारी इस वीडियो में। I hope आपको वीडियोस में समझ में आया होगा। अगर नहीं आया तो आप comment सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं कि किस चीज़ में आपको डाउट आया है। इंस्टाग्राम पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में, क्योंकि डेली आपके लिए वहाँ पर भी नॉलेजफुल कंटेंट मिलता है और हमेशा डलता रहेगा आपके लिए। तो जाओ वहाँ पर फॉलो करो।
और thanks for watching this video. मिलते हैं किसी अगली वीडियो में।